Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे Mango Caramel Pudding। ये बहुत आसानी से बन जाती है, आप आसानी के साथ घर में इसको बना सकते हैं। तो चलिए आइए मेरे स्टाइल में बनाते हैं। यहाँ मैंने एक आम लिया है, इसको मैंने कट किया है रफली। शक्कर लिया है मैंने आधा बाउल, दूध लिया है एक कप, कस्टर्ड पाउडर लिया है मैंने यहाँ पर वन Tablespoon. तो चलिए आइए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ मिक्सी का जार ले लेना है, इसके अंदर हमें आम को ट्रांसफ़र करना है। इसको हमें पहले ग्राइंड कर लेना है इस तरह से। देखिए अब हमें इसमें शक्कर ऐड करनी है। आप जितना मीठा पसंद करते हो उतना ऐड कर सकते हैं, मैंने कम ही यूज़ की है। आधा कप हमें यहाँ पर दूध ऐड करना है, एकदम से हमें सारा दूध ऐड नहीं करना है। इसको एक बार और हमें ग्राइंड कर लेना है इस तरह से। देखिए तो मैंने इसे ग्राइंड कर लिया है। अब मैंने यहाँ एक नॉन स्टिक कढ़ाई ली है, इसके अंदर हमें caramel बनाना है। तो सबसे पहले हमें शुगर ऐड करनी है, जो कि हमने एक Tablespoon ली थी। ज़्यादा हमने यहाँ पर शुगर ऐड नहीं की है। फ्लेम को हमें ऑन कर देना है और एक Tablespoon बस हमें यहाँ पर पानी ऐड करना है। ज़्यादा हमें इसमें पानी ऐड नहीं करना है। शुगर मेल्ट होने लगेगी। जैसे ही शुगर मेल्ट होगी हमें इसको चलाना स्टार्ट कर देना है। ये देखिए इस तरह से इसका जो कलर है वो चेंज होएगा। थोड़ा सा हमें पानी और ऐड करना है, क्योंकि मुझे लग रहा है कि थोड़ा जो शुगर है वो जमने लगी है। तो आप इस हिसाब से ज़्यादा बिल्कुल पानी ऐड नहीं करना है, बहुत ही कम हमें इसमें पानी ऐड करना है और इसको चलाते जाना है। फ्लेम को हमें लो रखना है। लो ही फ्लेम पर इसका जो है कलर वो चेंज हो जाएगा। नींबू ऐड करना है, मैंने यहाँ पर आधा नींबू का रस ऐड किया है। ये देखिए अब हमारा जो caramel का कलर है वो चेंज हो गया है। आप देख सकते हैं पकाकर हमने इसका कलर चेंज कर दिया है। तो मैंने एक बाउल लिया है, इसके अंदर मुझे caramel जो हमने बनाया था उसको हमें इसमें ऐड करना है। पहले नीचे बेस में हमें caramel ऐड कर देना है। इस तरह से हमें इसमें caramel ऐड करना है। अब हमें यहाँ पर जो हमने पेस्ट बनाया था मैंगो का वो हमें यहाँ पर नॉन स्टिक पैन में ऐड करना है।
अच्छे से चलाना है, फ्लेम को ऑन कर देना है और फ्लेम ऑन करने के बाद हमें इसे लगातार चलाना है ताकि इसमें लम्स नहीं पड़े। मीडियम फ्लेम रखनी है। जब तक हमारा मैंगो पक रहा है, हमें यहाँ पर कस्टर्ड को पेस्ट बना लेना है। तो हमने ठंडे पानी में कस्टर्ड का पेस्ट बनाया है। हमें ठंडे पानी ही यूज़ करना है, चाहे आप दूध में बनाएं चाहे आप पानी में, हमें ठंडा ही यूज़ करना है। अगर हम गर्म यूज़ करेंगे तो इसमें लम्स आ जाएगा। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर पेस्ट बना लिया है और ये हमारा मैंगो पक रहा है। तो अब हमें इसमें कस्टर्ड ऐड करना है और कस्टर्ड ऐड करने के बाद हमें इसको कंटिन्यू चलाना है, बिल्कुल भी नहीं रुकना है क्योंकि कस्टर्ड में लम्स पड़ने लगते हैं और इसकी कंसिस्टेंसी हमें थोड़ी थिक रखनी है जितना कि ये अच्छे से जम जाए। तो ये देखिए हमें इतनी इसकी कंसिस्टेंसी रखनी है। ये अच्छे से हमने इसको पका लिया है 20 मिनट के तकरीबन। थोड़ा सा हमने मैंगो पकाया था, उसके बाद हमें कस्टर्ड ऐड करने के बाद अब हमें इसको जमाना है। तो हम इसको बाउल में ऐड करेंगे। ये बहुत ही टेस्टी बनता है। ये देखिए, तो अब हमें इसके अंदर फॉइल पेपर से हमें इसको पैक कर देना है और हमें चार से पाँच घंटे के लिए इसको फ्रीज में रख देना है ताकि ये अच्छे से जम जाए, बिल्कुल भी इसके अंदर एयर नहीं जाए। आप इसे अच्छे से पैक कर दीजिएगा। ये देखिए, तो यहाँ पर मैंने इसको देखा है तो ये बहुत ही अच्छा सा जमा है। तो अब हम इसको सर्व करेंगे। पाँच घंटे के बाद मैंने इसे निकाला तो ये बहुत ही अच्छे से, ये देखिए कितना अच्छा हमारा Mango Caramel Pudding बनकर रेडी हुआ है, एकदम परफेक्ट बना है। आप देख सकते हैं इसके अंदर caramel कितने अच्छे से निकल गया है बिल्कुल, और एकदम परफेक्ट बना है। अब हमें यहाँ पर मैंगो के पीसेस से इसको गार्निश कर देना है और आप इस पर पुदीना भी रख सकते हैं और जो भी आप इस पर रखें अच्छे से इसे गार्निश कर लें। कोई भी मेहमान आए तो आप इसे बनाकर रेडी कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनता है। इस टाइम मैंगो का मौसम है तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही टेस्टी बना था। मैं आपको क्या बताऊं ये कितना टेस्टी बना था। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन ज़रूर क्लिक कीजिएगा। Thank you.